अगर आप प्लाट ले रहे हैं तो सबसे पहले आपको बाउंड्री करवाना पड़ेगा। अब यहाँ पे लोग अपना, हम लोग इनवाइट कर रहे हैं, जो लोग प्लाट लिए हैं लखनऊ में अपना रेंट पे रह रहे थे, उनको इनवाइट कर रहे हैं घर बनवाने के लिए। हमारे पास इन्वेस्टरों के लिए बहुत सारी जगह है, investment चाहते हैं उनके लिए बहुत ऑप्शन है। अगर कंपनी में हमारे साथ जुड़ के काम भी करना चाहते हैं, हमारे साथ साइडों में पार्टनर बन के काम करना चाहते हैं, जैसे साइड कंपनी ने डेवलपमेंट किया, इस तरह से और भी location पे, Sultanpur Highwey पे, purvanchal express way पे, किसान पथ पे, फार्म हाउस, हर तरह से ज़मीनें हमारे पास अवेलेबल हैं। अगर आप आ रहे हैं, आप उदास नहीं। नमस्कार, एक साइड जो हम शुरुआत किए थे ना जेल रोड पे, इस साइड आपको आवा, आवास विकास योजनाएं सारी मिलेंगी, अंसल मिलेगा। इस साइड आप जाएंगे purvanchal express way, Sultanpur Highwey, इधर जाएंगे दो किलोमीटर तक तो Rai bareilly rode. चारों तरफ जो लखनऊ के सबसे पास का हाईवे है यही है जो जेल रोड। इधर जाएंगे ढाई किलोमीटर तो आवास विकास की योजना शुरू हुई है ढाई सौ एकड़ की, उसकी भी बुकिंग होने वाली है, स्टार्ट शुरू हो जाएगी। अटल यूनिवर्सिटी मिलेगी और डिफेंस कॉरिडोर के लिए जो ज़मीनों का एक्वाइजेशन किया जा रहा है वो सारी चीज़ कम्युनिटीज होती है। वो सीवर देखा जाए, सीवर लग गए हैं इस पर, सोलर पैनल की लाइटें लग गई हैं, कैमरा लग गया है, बाउंड्री वाल हो चुकी है, डामर रोड बन चुका है, वाटर हार्वेस्टिंग सिस्टम बन रहा है, साइड ऑफिस बन गया है, पूरी तरह से कंप्लीट हो चुका है। तो my friends, ये चीज़ें जो होती है ना, इंसान को जो सेटिस्फेक्शन होता है अपना प्लाट लेने के बाद, अगर किसी को चाहता है ना तो उसको दिखा भी सकता है कि हाँ देखिए हमारा ये प्लाट है। सब कुछ यहाँ पे ए टू जेड सिस्टमेटिक जो तरीके से है, कस्टमर आते हैं, बाउंड्री करवाते हैं, कब्जा लेते हैं, रजिस्ट्री करवाते हैं, अपना नाम लिखवा देते हैं प्लाट पे। तो ये सब चीज़ें जो है बहुत ही सिस्टमेटिक तरीके से कंपनी ने यहाँ डिज़ाइन किया है। वेल चौड़ी चौड़ी रोडें मिल रही हैं, सारी सुविधाएं मिल रही हैं, पार्क मिल रहे हैं, जो फैसिलिटी होनी चाहिए बड़ी बड़ी टाउनशिप में वो सारी चीज़ें आपको मिल रही हैं। साइड ऑफिस, गार्ड रूम, आप सब कुछ यहाँ अवेलेबल है। ट्वेंटी फोर आवर सिक्योरिटी यहाँ पे मिलने वाली है इतने सस्ते रेट में। My friends, आज के समय में यहाँ पे जितने भी कस्टमर लिए हैं, देखिए कितनी बड़ी टाउनशिप हमारी है। यहाँ पे देख रहे हैं पूरा काम चल रहा है, ऑफिस का काम चल रहा है। यहाँ पे गार्ड व्यवस्था सुविधाएं रहेंगी, यहाँ प्रॉपर रूम रहेगा, स्विमिंग pool भी बन रहा है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे कंप्लीट मिल रही हैं। तो सोचिए कि क्या आपको चाहिए एक ऐसी सोसाइटी जहाँ का अगर इसी एरिया का अगर अगल बगल का रेट देखा जाए तो इतना सस्ता आपको नहीं मिलने वाला। चारों तरफ प्रोजेक्ट बाउंड्री जो कस्टमर लेते हैं पहले बाउंड्री करवाना कंपलसरी होता है। इस टाउनशिप का रूल ही यही है, अगर आप प्लाट ले रहे हैं तो सबसे पहले आपको बाउंड्री करवाना पड़ेगा। My friends, Lucknow में जहां एक तरह से Real estate को देखा जाए कहीं ना कहीं एक गिरावट आई थी, लेकिन इस समय सबसे ज़्यादा अगर ग्रोथ है तो लखनऊ की है। हर साल करीब चालीस हज़ार प्लाट जो है लखनऊ में बिकते हैं। तो सोचिए कितनी ज़्यादा ग्रोथ है। पूरा पूर्वांचल देखा जाए तो लखनऊ में बस रहा है। पूरा पूर्वांचल क्या बिहार तक अगर देखा जाए तो लखनऊ जैसी सिटी नहीं मिलने वाली है। जो चीज़ें मुंबई में मिलती थी, दिल्ली में मिलती थी, वो आज के समय में लखनऊ में मिल रही। चौबीस घंटे क्लब खुल रहे हैं, बार खुल रहे हैं, हर चीज़ें चौबीस घंटे लखनऊ चल रहा है। आप हर कोई भी चीज़ ऐसी नहीं है जो आप जब चाहेंगे हर समय लखनऊ में मिलने वाली है। पूरा अगर देखा जाए पूरा भारत का, अगर उत्तर भारत का देखा जाए ना, जो भारत का उत्तरी एरिया होता है ना, तो लखनऊ जो है टॉप एरिया में आता है। टॉप डेवलपमेंट है, फैसिलिटी है, हॉस्पिटल हॉस्पिटल हैं, यहाँ पे जेंट्री अच्छी है, बिजनेसमैन हैं अच्छे अच्छे, बहुत सारी इंडस्ट्रियाँ हैं। purvanchal expressway जब से बन गया है, आजमगढ़ बलिया जाने के लिए लोगों को अब सोचना नहीं पड़ता है बिहार तक, तुरंत पकड़ते हैं, तीन घंटे के अंदर लखनऊ पहुंच जाते हैं। ये सुविधाएं एक्सप्रेसवे जितने हैं सब कनेक्ट हो रहे हैं लखनऊ में। तो माय फ्रेंड्स, आज अगर आज आपने डिसीजन ले लिया कि हमें प्लाट लेना है तो आप देरी ना करिए। क्यों? क्योंकि ऐसी location, ऐसी लोकेलिटी, इस लेवल तक प्लाट हमें नहीं लगता कि आपको कहीं मिलने वाले हैं। और आसपास का एरिया अगर मैं आपको बता रहा हूँ, जो चीज़ें आप पहले अगर इसी टाउनशिप में आते तो यहाँ पे पानी लगा रहता था, मिट्टी की हम लोग पटाई किए हैं, उसके बाद डामर रोड बनाए हैं, डिवाइडर लगाए हैं, सीवर लाइन डलवाए हैं, बहुत खर्चा होता है। उसके बाद हम जाके इस रेट में आपको ज़मीनें दे रहे हैं सारी फैसिलिटी के साथ। तो माय फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक बार लाइक कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। हो सकता है आपके माध्यम से कोई प्लाट यहाँ पे ले ले।